स्वागत है मित्रों आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। नमस्कार। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बीटीसी या DELED के तहत तृतीय समेस्टर 2016 से सप्तम प्रश्न पत्र संस्कृत या उर्दू के बारे में। तो इसमें हम देखेंगे जो संस्कृत का प्रश्न पत्र है वो भी देखेंगे, साथ में देखेंगे जो उर्दू का प्रश्न पत्र है जो कि वर्ष 2016 में तृतीय समेस्टर btc/DELED में पूछा गया था। तो इसमें सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जो टाइम अलॉटेड है वो है समय जो दिया हुआ है वो एक घंटा है, जो पूर्णांक है यानी कि जो मैक्सिमम मार्क है वो 25 है, ठीक है। अगर बात करूं मैं प्रश्नों के प्रकार की तो तीन प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे इसमें। सबसे पहला जो प्रकार है वो है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का, या अगर मैं बात करूं बहुविकल्पीय या ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस। जो दूसरा प्रकार है वो है अति लघुत्तरीय प्रश्नों का, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस। उनकी जो उत्तर सीमा है वो तीस शब्दों की है। वहीं अगर मैं बात करूं शॉर्ट क्वेश्चंस की यानी लघुत्तरीय प्रश्नों की, तो उनकी जो उत्तर सीमा है वो है पचास शब्दों की। तो सबसे पहले इसमें शुरू करते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। तो आप देखेंगे इसमें सबसे पहला सबसे पहला जो सवाल है इसमें पूछा गया है वो है विसर्ग का उच्चारण स्थान बताइए। एक नंबर में है, ऑप्शंस में दिया हुआ है कंठ, तालु, दंत और ओष्ठ, आपको इसमें से बताना है। जो सेकंड है वो लिखा हुआ है एकोन चत्वारि चत्वारिंशत, इस शब्द का अर्थ बताना है। एकोन चत्वारिंशत इसका जो है अर्थ बताना है। तो इसमें लिखा हुआ है पहला ऑप्शन में सैंतालीस लिखा हुआ है, दूसरे में उनतालीस लिखा है, तीसरे में लिखा है उनतीस और चौथे में है उनचास, ठीक है। अभी मैं मित्रों यहाँ पर क्वेश्चन पेपर के बारे में बात कर रहा हूँ। पहले क्वेश्चन पेपर देखेंगे, इसके बाद इसके सॉल्यूशन के बारे में भी हम अपने इस इलेक्ट्रॉनिक स्टडी चैनल पर बात करेंगे, ठीक है। देखते हैं सवाल नंबर तीन जो है वो है चोर भयम में समास है। समास पूछा है तो चोर भयम में समास बताना है इसमें, ठीक है। इसमें तत्पुरुष, द्वंद्व समास, अव्ययीभाव और द्विगु समास जो है दिया हुआ है ऑप्शन में। अगर मैं चौथे सवाल की बात करूं इसमें, इसमें लिखा है भयार्थक तथा रक्षार्थक धातुओं के साथ विभक्ति का प्रयोग होता है। तो कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है उसमें चतुर्थी, षष्ठी, पंचमी, द्वितीया दिया हुआ है, वो बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। इसमें लिखा है अहम बालकम पश्यामि वाक्य का कर्मवाच्य में परिवर्तन होगा। तो कर्मवाच्य में परिवर्तन करके बताना है। इसमें लिखा हुआ मया बालकः दृश्यते, मया बालकम दृश्यते, मया बालकम दृश्यति और मया बालकः दृश्यति, इनमें से कौन सा होगा वो बताना है, ठीक है। बात करते हैं वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस के बारे में। जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है इसमें जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो लिखा हुआ है वर्गों के पंचम वर्ण माहेश्वर सूत्रों के किस क्रमांक के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन जो ये है वो एक नंबर का है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। इसमें लिखा हुआ है पितृ शब्द रूप पंचमी विभक्ति के तीनों वचनों में लिखिए। एक नंबर का सवाल है। क्वेश्चन नंबर एट के बारे में बात करते हैं तो इसमें लिखा है झलाम जशोन्ते किस संधि का सूत्र है, उसकी परिभाषा उदाहरण सहित बतानी है। ठीक है, एक नंबर का सवाल। क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में बात करते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि अस धातु लंग लकार का रूप उत्तम पुरुष के तीनों वचनों में लिखिए। ठीक है, तो आपको रूप बताने हैं इसमें अस धातु के उसमें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में बात करते हैं। इसमें लिखा हुआ है अभी जो शब्द है अभी उपसर्ग लगाकर कोई चार शब्द बनाने हैं। तो ध्यान रहे इसमें उपसर्ग लगा के बात करना है जो है, प्रत्यय की बात नहीं की। उपसर्ग यानी आप आगे लगाकर बात करेंगे, जैसे अभिराम होता है, अभिसमय होता है, ऐसे करके। ठीक है, आगे बात करते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन के बारे में। इसमें लिखा हुआ है पश्यन शब्द में धातु एवं प्रत्यय लिखिए। तो पश्यन में प्रत्यय भी बताना है आपको, धातु भी बताना है कौन सा है। बात करते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस के बारे में, लघुत्तरीय प्रश्न। इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लिया हुआ है, द्वंद्व समास किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं, यानी टाइप्स बताने हैं द्वंद्व समास के, और इस होता क्या है, इसकी डेफिनेशन बतानी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में श्लोक लिखा हुआ है। श्लोक में है साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीन तृणम न खादन्नपि जीवमानः तद भागधेय ध्येयम करके लिखा है ये, ठीक है, तद भागधेयम परमम पशुनाम। ठीक है, तो इस जो श्लोक लिखा हुआ है इसका अर्थ बताना है, दो नंबर का क्वेश्चन है ये। ठीक है, बात करते हैं आगे इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बारे में। संस्कृत भाषा पर संस्कृत में चार वाक्य बनाइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कहता है संस्कृत शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए किन किन श्रव्य और दृश्य साधनों का उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है अगर मैं बात करूं इसमें, तो क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है वो कहता है कर्तृवाच्य को कर्मवाच्य में परिवर्तित करने के क्या नियम है। नियम बताने हैं आपको, उदाहरण सहित इसको बताना है। क्वेश्चन अगर मैं सेवनटीन की बात करूं तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है वो है षष्ठी विभक्ति कारक विभक्ति क्यों नहीं मानी जाती, उदाहरण सहित बताना है इसको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन जो अठारह नंबर क्वेश्चन है वो अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। आपको अनुवाद बताने हैं इसमें। जो पहला है यानी का की अगर बात करूँ तो वह पढ़ने के लिए प्रयाग में रहता है। जो खास शब्द है वो कहता है, वाक्य है जो वो कहता है विद्यालय के चारों ओर आम के वृक्ष हैं। जो गा है वो है भगवान वासुदेव को नमस्कार है। उसके बाद जो घा है वो है वाराणसी गंगा के तट पर स्थित है। ठीक, तो मित्रों मैं बात कर रहा था अभी तक संस्कृत प्रश्न पत्र के बारे में जो है। अब देखते हैं जो उर्दू का प्रश्न पत्र है उसके बारे में। खेद है मुझे कि मैं उर्दू पढ़ नहीं सकता, तो मैं केवल प्रश्न पत्र को आपको दिखाई दे रहा हूँ। आप आराम से आप उसको जो है, जो भी हमारे मित्र हैं उर्दू के, वो इसको जो है पढ़ सकते हैं, इसको देख सकते हैं। तृतीय सेमेस्टर से जो आया था 2016 में। यहाँ पर मैं क्वेश्चन पेपर ही दिखाई दे रहा हूँ आप लोगों को। ठीक है, आपके ये क्वेश्चंस हैं और यहाँ पर जो इसके मार्क्स लिखे हुए हैं एक एक करके। ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, पहला, ये दूसरा, ऐसे करके जो हमारे उर्दू से जो मित्र हैं वो अच्छी तरीके से इसको समझ सकते होंगे। ठीक है, <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू और इसके options one two three four करके लिखे हुए हैं, ठीक है, एक नंबर का सवाल। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर है वन टू थ्री फोर ऑप्शंस में, और कोई एक नंबर का ये भी सवाल है आपका। क्वेश्चन नंबर फोर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव एक ही नंबर का है। उसके बाद जो है ये I think अति लघुत्तरीय सवाल है। अति लघुत्तरीय प्रश्न जो वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन है, अभी एक एक नंबर के हैं, तो पहला इसमें दिया हुआ है आपको, ठीक है। यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शंस होगा जो सेकंड Line लिखी हुई है। उसके बाद ये एक नंबर के आगे जो है क्वेश्चन है, ये आप इसको पढ़ सकते हैं, one two three four five six, सारे के सारे एक एक नंबर के हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, ऑब्वियसली लघु उत्तरीय होगा जो है शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस, क्योंकि दो दो नंबर का है ये। तो इंस्ट्रक्शन के बाद आपका इसमें पहला लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद दूसरा सवाल लिखा है, तीसरा, सब दो दो नंबर के हैं, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। आप इसको पॉज करके देख सकते हैं, इसमें जो क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, ठीक है। तो मित्रों ये थी बात जो है BTC/DELED के तहत तृतीय समेस्टर से संस्कृत प्रश्न पत्र, सप्तम जो प्रश्न पत्र था संस्कृत और उर्दू का, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स जो है मैं अपने अगले वीडियो में देने की उनकी कोशिश कोशिश करूंगा। जो भी आंसर्स हैं, उर्दू का शायद मैं ना दे पाऊँ, ठीक है, तो संस्कृत का आप सभी को उत्तर जो है मिल जाएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।